आपका वेट लॉस में भी आपकी मदद करती है। अच्छा, डे सेवन पे आप क्या करेंगे? डे सेवन पे आप दोबारा दाल का सूप पियेंगे। अस्सलाम वालेकुम and welcome to lifestyle. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसे diet plan पे जिसके अंदर अंडा बिल्कुल भी शामिल नहीं होना। जैसा कि आपने थंबनेल पे पढ़ लिया, अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि जी हमें you know अंडे से एलर्जी है या हमें अंडा खाने का दिल नहीं चाहता या फिर हमें ब्लड प्रेशर हाइपरटेंशन का मसला है तो हम diet कैसे करें। अच्छा, ये diet plan specially blood pressure वालों के लिए नहीं है। अगर आपको ब्लड प्रेशर है और आप इस diet plan को करना चाहते हैं तो पहले अपने doctor से परमिशन लेंगे, फिर इस diet plan को स्टार्ट करेंगे। ये diet plan मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जो कि अंडा नहीं खाना चाहते और अंडे के बगैर अपना wazan kum करना चाहते हैं। ऑल्दो मैं आपको एक बात बता दूं कि अंडे की जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो बहुत ज़बरदस्त होती है। एक अंडे में छः से सात ग्राम आपको प्रोटीन मिलता है, लेकिन अगर किसी की मजबूरी नहीं खा सकता तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आज के diet plan में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिसमें अंडा शामिल भी नहीं होगा और आपका वज़न भी कम होगा। तो वीडियो शुरू करता हूँ। अच्छा जी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ऐसे diet plan पे जो आपका महीने में पाँच से दस KG wazan kum करेगा और उसमें अंडा बिल्कुल भी शामिल नहीं है। तो ज़रा सा भी टाइम ज़ाया नहीं करता हूँ, अपने diet plan की तरफ आता हूँ। मैं आपको पहले सात दिन का नाश्ता बताऊंगा, फिर सात दिन का लंच बताऊंगा, फिर सात दिन का रात का खाना बताऊंगा और ये हो गया आपका एक वीक का diet plan. इसको आप ऑल्टरनेट वीक पे रिपीट करेंगे, first week and third week. Second week का जो है मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक अपलोड करूंगा, जो कि सेकंड वीक और फोर्थ वीक होगा। ठीक है जी, तो ये दो videos में होगा एक महीने का diet plan जो कि है No Egg Diet Plan। कोशिश मेरी रहेगी सेकंड वीक की वीडियो जो है जल्दी बना दूं, अगर नहीं बना पाता मसरूफियात की वजह से तो आप इसको भी कंटिन्यू कर सकते हैं। अच्छा, हमने करना क्या है, हमने सबसे पहले नाश्ते में जैसे ही हम सुबह उठते हैं तो हमने नाश्ते में क्या करना है, अगर आप वॉक करना चाहते हैं आप वॉक कर लें, आप अगर इसबगोल का पानी पीना चाहते हैं एक चम्मच इसबगोल एक गिलास पानी में मिला के या दो गिलास सादा पानी पीना चाहते हैं आप पी लें। ठीक है, उसके बीस मिनट बाद जब आप नाश्ता करेंगे ना तो पहले दिन का नाश्ता मैं आपको सबसे पहले बता दूं, आपने करना क्या है कि आपने दो केलों को बीच में से हाफ कट करना है, एक केले में एक चम्मच पीनट बटर लगाना है, दूसरे केले में दूसरा चम्मच पीनट बटर लगाना है। तो ये दो केले और फिर वापस मिला देना है। तो ये हो गया पीनट बटर बनाना सैंडविच एक तरह का। तो ये पिक्चर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आपने खाना है पहले दिन। इसके साथ साथ आपने क्या खाना है, इसके साथ साथ आपने अक्सर अगर आपने इंग्लिश नाश्ते देखे हो, पिक्चर्स देखी हो या कभी फिल्मों में देखा हो या कभी अगर जैसे कहीं बाहर जाने का इत्तेफाक हो, किसी होटल में रुके हो, तो एक छोटे प्याले में, एक छोटे बोल में आते हैं kidney beans, boiled kidney beans. मैं आपको बताता हूँ होता क्या है। रेड किडनी बीन्स यानी कि लाल लोबिया को स्लो कुक किया जाता है दो तीन घंटे, और इतना किया जाता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो बिल्कुल नरम हो जाते हैं और उनका जो सॉस है ना वो पानी में मिल जाता है। तो ये इंग्लिश रेड किडनी बीन्स होते हैं, ये आपने खाने हैं उन दो केलों के साथ, और चाहें तो एक गिलास के मिल्क यानी कि एक गिलास लो फैट मिल्क भी पी सकते हैं। ये आपके पहले दिन का नाश्ता हो गया। अब डे टू पे आते हैं। डे टू भी बड़ा सिंपल है। डे टू में आपने क्या करना है, ओट्स, अक्सर आपने मेरे मुंह से सुना है ओट्स, कई लोगों के मुंह से सुनता है ओट्स जो एक ग्रेन है, जैसे कि गंदम होता है उसी तरीके से ओट्स होते हैं, जो अलग होता है ओट्स अलग होता है। ओट्स आपको प्रोटीन बहुत देते हैं, फाइबर बहुत देते हैं और प्रोटीन और फाइबर आपका वज़न कम करने में आपकी मदद करता है। तो आपने तीन चम्मच ओट्स लेने हैं, ठीक है, उनको पानी में या लो फैट मिल्क में पका लेना है। पकाने के बाद एक बॉल में निकाल लेना है, दो से तीन मिनट पकाना पड़ता है, फास्ट कुक होते हैं वो, ठीक है, जैसे कि मैगी बनता है। और उसके अंदर आपने एक पिंच सिनेमन पाउडर यानी कि दालचीनी का पाउडर डालना है, उसके अंदर एक सेब या बेरीज डालनी है आपने काट के, उसके अंदर एक चम्मच पीनट बटर डालना है। ये आपका डे टू का नाश्ता हो गया। अच्छा, जिन लोगों को नहीं पता कि ओट्स कहाँ से मिलते हैं, आप इस नंबर पे मैसेज करें, आपको मैं ओट्स अवेलेबल करके दूंगा, आपके घर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है जी, बहुत नॉमिनल रेट्स में। अच्छा, अब डे थ्री पर आते हैं। डे थ्री में आपने क्या करना है जनाब, मैं पढ़ लूँ ज़रा। अच्छा, डे थ्री बड़ा ज़बरदस्त है। डे थ्री में आपने एक सादी रोटी बनानी है लाल आटे की, यानी कि होल व्हीट आटे की, तीस ग्राम की, और एक या दो शामी कबाब लेने हैं जिसमें चिकन और चने की दाल का शामी कबाब बना हुआ हो, ठीक है। उसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना, उसको ऑलिव ऑयल पकाने वाला या फिर कोकोनट ऑयल में हल्का सा फ्राई कर लें, या फिर you know तवे पे सेक लें उस शामी कबाब को। उसके साथ आपने रोल बनाना है रोटी और शामी कबाब का। ये आपका डे थ्री का नाश्ता होगा, ठीक है। डे फोर की तरफ हम आते हैं तो डे फोर में आपने डे टू का जो आपका मील था ना, सेम टू सेम रिपीट करना है, बस ओट्स की जगह आपने बार्ले इस्तेमाल करना है, यानी कि जई की जगह आपने जौ का दलिया इस्तेमाल करना है। साथ में आप बेरीज डाल दो पकाने के बाद, उसमें उसमें आप सिनेमन पाउडर डाल दो, पीनट बटर डाल दो, चिया सीड्स डाल दो। ये आपका डे फोर का नाश्ता होगा। अब जब हम डे फाइव की तरफ आते हैं तो डे फाइव में आपने क्या करना है, देखें आपने सुना होगा वाइट ब्रेड मिलती है। वाइट ब्रेड तो किसी सूरत भी नहीं खानी, चाहे आप वज़न कम कर रहे हो या ना नहीं कर रहे हो, उसमें कुछ भी नहीं होता, सिर्फ चीनी होती है और फाइन आटा होता है जो कि किसी काम का नहीं होता, ना उसमें फाइबर होता है ना उसमें प्रोटीन होता है। आपने लेनी है मल्टीग्रेन ब्रेड। मल्टीग्रेन ब्रेड क्या होती है, एक तो होता है, देखें एक होती है ब्राउन ब्रेड जो अक्सर ब्राउन ब्रेड कह के भी लोग बेचते हैं, एक होती है मल्टीग्रेन ब्रेड, उसमें बाजरा, उसमें गंदम, उसमें बहुत सारी डिफरेंट ग्रेन जो है ना मिक्स होकर डली हुई होती है, इनफैक्ट बीज मुंह में आ रहे होते हैं। तो वो ब्रेड के दो स्लाइसेस लें, पीनट बटर लगाएं दोनों पे, ऊपर केले के स्लाइसेस काट के लगाएं, ठीक है। अब जब हम डे सिक्स की तरफ चलते हैं ना तो थोड़ा सा डिफरेंट, थोड़ा सा मज़े का करने के लिए कर, करेंगे आप कि तकरीबन आधा कप ओट्स लेके उनको पीस लें पहले ब्लेंडर में, ग्राइंडर में, जिस चीज़ में भी पीसना चाहते हैं, और फिर उसके बाद आप उसके अंदर इतना पानी मिलाएं जैसे कि आटा गूंदते हैं ना वो आटा बन जाएगा, आटे से ज़्यादा पानी मिलाएं जैसे कि वो लई बन जाए, ठीक है जी। तो अक्सर आपने देखा होगा वो इंडिया इंडियन रेसिपी होती है जिसमें वो चिल्ला चिल्ला बनता है, चिल्ला बैटर। तो इस तरह के पैनकेक्स जो है पैन के ऊपर वो पतला आटा पैन के ऊपर फैला के आप पैनकेक्स बना लें ओट्स के, उसके ऊपर थोड़ा सा शहद डालें, चाहें तो पीनट बटर भी साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका डे सिक्स का नाश्ता होगा। अब डे सेवन की तरफ जब आते हैं, या तो आप अगेन शामी कबाब और रोटी ले लो, या फिर अगेन आप डे टू का ओटमील ले लो, ये आपका डे सेवन का नाश्ता होगा। अच्छा, ये तो हो गया नाश्ता कंप्लीट। नाश्ते के बाद जब हम लंच की तरफ आते हैं ना तो लंच तो बड़ा सिंपल है। आपने पूरे के पूरे सात दिन करना है क्या, इनफैक्ट छः दिन आपने ये करना है कि आपने मिक्स वेजिटेबल्स लेनी है जिसमें खीरा, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, सलाद पत्ते और साथ में रॉकेट लीव्स, इस तरह की मिक्स वेजिटेबल्स की आपने सलाद बनानी है। सबसे पहले आपने एक गिलास भर के पानी पीना है, फिर उस सलाद को खाना है छः दिन। आप मंडे टू सैटरडे खा लें, संडे चेंज करेंगे या बीच में कोई एक दिन चेंज कर लें। अच्छा, करना क्या है, डेली सलाद में एक चीज़ आपने ऐड करनी है। कभी आप 100 ग्राम चिकन ऐड कर लो, कभी आप लाल लोबिया ऐड कर लो, कभी आप बॉइल्ड चने यानी कि चिकपीस ऐड कर लो। ये ऑल्टरनेट डेज पे आपने चीज़ें ऐड करनी है सलाद में और ये आपका लंच होगा। चाहो तो एक चम्मच ऑलिव ऑयल भी ऊपर से डाल सकते हो या मस्टर्ड पेस्ट डाल सकते हो। ये आपका सात दिन का लंच होगा। छः दिन आप सलाद खाओ, सातवें दिन आप एक गिलास पानी के बाद एक पूरा खीरा खा के और उसके साथ ये करो कि ब्राउन राइस हो गया या you know pulao हो गया या कोई भी चीज़ है ना, सातवें दिन थोड़ी वो खा लो। तो ये आपका सात दिन का लंच होगा। अब जब डिनर की तरफ आते हैं, देखें वैसे तो लंच के बाद आपको इंशाल्लाह डिनर तक भूख नहीं लगनी, लेकिन अगर आपको डिनर से पहले भूख लगती है तो स्नैक में ना आप ब्रेड खाएंगे, ना आप बिस्किट खाएंगे, ना आप चिप्स खाएंगे, आप पॉपकॉर्न खा सकते हैं, आप कोई एक फ्रूट खा सकते हैं जिसके अंदर अमरूद हो गया, जिसके अंदर you know आड़ू हो गया, जिसके अंदर केला हो गया, सेब हो गया, इस तरह का कोई ग्रेप फ्रूट हो गया या ऑरेंज हो गया, इस तरह का कोई फ्रूट आप खा सकते हैं मिड इवनिंग स्नैक के तौर पर। अब जब डिनर की तरफ आते हैं ना, अच्छा डिनर में आपने कोशिश करनी है कि सोने से पाँच घंटे पहले डिनर हो। प्रोटीन क्वांटिटी ज़्यादा होगी, अंडे हम नहीं खा रहे हैं तो प्रोटीन के लिए ऑल्टरनेट जाहिर सी बात है हमारे पास चिकन और दालें बचती हैं। तो आपने क्या करना है, डे वन पे आपने चिकन का बारबेक्यू लेना है, चाहे वो कबाब हो, चाहे वो बोटी हो, चाहे वो टिक्का हो, चाहे वो घर में बना हुआ हो या बाहर का हो, स्टीम्ड हो, ग्रिल्ड हो, कुछ भी हो, उस बारबेक्यू को आपने सिंपल तरीके से बगैर रोटी के डे वन पे खा लेना है, ठीक है। अच्छा, सातों दिन डिनर के डिनर से पहले एक काम होगा कि एक गिलास पानी पीना है भर के। डे वन पे आप बारबेक्यू खाएंगे, डे टू पे आप दाल का सूप पियेंगे। बड़ी सिंपल रेसिपी होती है, मेरे चैनल पे भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, आप कहीं से भी देख सकते हैं दाल का सूप बनाना। डे थ्री पे आप अगेन बारबेक्यू खाएंगे, लेकिन बारबेक्यू के साथ एक चपाती ले लेंगे, ठीक है जी। डे फोर पे आप चिकन का पुलाव बनाएंगे ब्राउन राइस के साथ और वो चिकन का पुलाव खाएंगे, लेकिन उससे पहले आपने क्या करना है, एक गिलास पानी पीना और पुलाव में आप दही ज़्यादा डाल लेंगे, ठीक है। डे फाइव पे आप फिश खाएंगे, ग्रिल्ड या स्टीम फिश होनी चाहिए, लेकिन वो क्या कहते हैं उसके साथ एक चपाती लेना चाहें तो ले लें, लेकिन फ्राइड नहीं होनी चाहिए। अच्छा जी, डे सिक्स पे आपने क्या करना है, भिंडी, कद्दू या फिर कोई ऐसी सब्ज़ी बनानी है जो कि ग्रीन वेजिटेबल हो, जिसमें बहुत ज़्यादा चीनी ना हो, आलू नहीं बनाना है, कोई एक सब्ज़ी के साथ एक चपाती खानी है। कद्दू की सब्ज़ी बना लें, प्रेफरेबल है, ज़बरदस्त होती है, आपका वेट लॉस में भी आपकी मदद करती है। अच्छा, डे सेवन पे आप क्या करेंगे, डे सेवन पे आप दोबारा दाल का सूप पियेंगे, सिंपल चिकन दाल में ऐड कर लीजिएगा, दाल का सूप पीजिएगा। ये तो सात दिन का डिनर हो गया। लेकिन अगर आपको इसमें कोई चीज़ चेंज करनी है ना तो मैं कुछ ऑप्शंस और दे देता हूँ। आप बेसन की रोटी बना सकते हैं, तीस ग्राम बेसन की रोटी बना सकते हैं, फ्राई ना कीजिएगा, सिर्फ रोटी बनाएगा, मतलब पराठा ना बनाएगा, और उसको आप मिंट चटनी और दही के साथ खा सकते हैं। ये आप डिनर में भी ले सकते हैं, ये आप किसी दिन ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं, ये एक्स्ट्रा ऑप्शन है, ठीक है। तो ये सात दिन का पूरा का पूरा मील प्लान है, no egg diet meal plan है, जिससे आपका पाँच से दस के जी वजन कम होगा महीने में। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फीडबैक दीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर लें। अच्छा, आपको अगर ओट्स चाहिए, आपको माचा टी चाहिए, आपको जूसर ब्लेंडर चाहिए जो कि यूएसबी ब्लेंडर होता है, पोर्टेबल होता है, जिम जाने जिम जाने के लिए बहुत ज़बरदस्त है, तो आप इन नंबर्स पे ऑर्डर कर सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो एक बार फिर कहता हूँ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।